हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज हम बात करेंगे dandruff के बारे में, जिसको हिंदी में रूसी या खोरी भी कहते हैं। जब हमारे सिर की स्किन सूख जाती है और सूख के झरने लगती है, उस चीज़ को हम dandruff या रूसी कहते हैं। जिन लोगों को होती है उनको काफ़ी शर्मिंदगी महसूस होती है। dandruff या रूसी अक्सर टीनेज ईयर्स में शुरू होती है और 30-40 साल की उम्र तक चलती रहती है। आदमियों को ज़्यादा होती है औरतों के बनिस्बत। रूसी होने के कारण क्या-क्या होते हैं? सबसे पहले जिन लोगों की काफ़ी ऑयली स्किन होती है उनको, या फिर आप अपने सिर को साफ़ नहीं रख रहे हैं, बार-बार उसको वॉश करके और साफ़ सुथरा नहीं रख रहे हैं अपने बालों को, उसके कारण भी रूसी हो सकती है। कई लोगों को सर्दी के वक्त जबकि मौसम बहुत सूखा होता है तो रूसी होने लगती है। आजकल हम अपने बालों में तरह-तरह की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, जैसे मेहंदी, हेयर डाई और कई तरह के हेयर ट्रीटमेंट्स भी करते हैं। कई बार उससे हमारे सिर की स्किन सेंसिटिव हो जाती है और इरिटेट होके dandruff प्रोड्यूस करने लगती है। यदि आपको थोड़ी बहुत dandruff की प्रॉब्लम है तो यदि आप अपना सिर रोज़ एक शैम्पू से धोएंगे और अपना स्कैल्प की स्किन को साफ़ रखेंगे तो dandruff नहीं होगी। उसके बाद भी यदि होती है तो बाज़ार से कोई भी एंटी dandruff शैम्पू लेके ऑल्टरनेट डे, एक दिन छोड़ के एक दिन, उससे सिर धोने से dandruff पे अच्छा कंट्रोल रहता है। अब यदि आपकी रूसी ठीक होने में नहीं आ रही है और जैसे ही आप एंटी dandruff शैम्पू इस्तेमाल करना बंद करते हैं वापस से आपकी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, तो उसके दो कारण हो सकते हैं। पहला कारण ये है कि उसमें आपकी रूसी के साथ-साथ आपको फंगल इन्फेक्शन भी हो रखा है। नंबर दो, आप एक कंडीशन से सफ़र कर रहे हैं जिसका नाम है सेबोरिक डर्मेटाइटिस। यदि आपकी dandruff फंगल इन्फेक्शन से कॉम्प्लिकेटेड है तो आप बाज़ार से शैम्पू ले सकते हैं जिसमें कीटोकोनाजोल है। ये शैम्पू दो कॉन्सेंट्रेशन में आते हैं, 1% और 2%। पहले आप 1% शैम्पू ट्राई कीजिए जिसमें कीटोकोनाजोल है, उससे यदि आपकी dandruff कंट्रोल हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है, पर नहीं होती है तो आप 2% ketoconazole shampoo over the counter लेके इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि पहले 2 हफ्ते रोज़ अपना सिर आप इस शैम्पू से धोएं अच्छी तरह से। उसके बाद जब dandruff कंट्रोल में आ गई है तो हफ्ते में 2 बार इसे इस्तेमाल करें, कम से कम 3 महीने तक।
ये दूसरी कंडीशन को हम कहते हैं सबोरिक डर्मेटाइटिस। इसमें बहुत तेल भरी रूसी हो जाती है सिर के अंदर और उसमें काफ़ी खुजली भी चलती है। इसके अलावा ये तेल भरी रूसी नाक के दोनों फोल्ड्स के आसपास, कान के पीछे, आईब्रोज के अंदर और आईलैशेस के अंदर भी दिखाई देने लगती है। सेबोरिक डर्मेटाइटिस कई लोगों में हेरिडेटरी होता है। इसका ये मतलब है कि यदि आपके घराने में दो तीन लोगों को सेबोरिक डर्मेटाइटिस है तो शायद आपको भी हो सकता है। इसके अलावा जो लोग बहुत ज़्यादा शराब पीते हैं या जिनको सीवियर एक्ने होती है या उनको एड्स होती है, ऐसे लोगों को भी अक्सर सेबोरिक डर्मेटाइटिस हो जाता है। कई लोग जो डिप्रेशन की मेडिसिन्स लेते हैं उनको भी कभी-कभी सेबोरिक डर्मेटाइटिस हो जाता है। बहुत ज़्यादा सर्दी के मौसम में भी किसी-किसी को सेबोरिक डर्मेटाइटिस हो जाता है। सेबोरिक डर्मेटाइटिस के treatment के लिए आपको शैम्पू या साबुन इस्तेमाल करना होगा जिसके अंदर coal tar, selenium sulphide, zinc pyrithione, ketoconazole या सैलिसिलिक एसिड हो। इस शैम्पू या साबुन से आपको अपना सिर धोना होगा और नहाना होगा रोज़ कम से कम दो हफ्ते तक। उसके बाद जब कंडीशन थोड़ी कंट्रोल में आ जाए तो ऑल्टरनेट डे, एक दिन छोड़ के एक दिन इस चीज़ का इस्तेमाल किया जाए। मेरे एक्सपीरियंस में सबसे अच्छा कॉम्बिनेशन कोल टार और जिंक पायरेथॉन का होता है। यदि आपको ये सूट करता है तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वरना आपको अपने डॉक्टर के पास जाना चाहिए और जो भी कॉम्बिनेशन आपको सबसे ज़्यादा सूटेबल है उसे आपको इस्तेमाल करना चाहिए। यदि आप एकदम ताज़ी फल, फ्रूट, सब्जियां खाएंगे और अपनी डाइट को हेल्दी रखेंगे तो आपके सेबोरिक डर्मेटाइटिस कंट्रोल करने में वो मदद करेगा। इसके अलावा आउटडोर एक्सरसाइज बहुत बहुत ज़रूरी है। यदि आप रोज़ थोड़ी देर के लिए आउटडोर में एक्सरसाइज करेंगे तो सेबोरिक डर्मेटाइटिस कंट्रोल करने में काफ़ी मदद हो जाएगी। बच्चे जब पैदा होते हैं उनके सिर पे जो ऑयली क्रस्ट हो जाती है, जिसको कि हम क्रेडल कैप कहते हैं, उसका treatment इस तरह से किया जाए। गुनगुने पानी में दो चम्मच सैवलॉन का सोल्यूशन आप मिला लें, उससे धीरे-धीरे बच्चे के सिर की मालिश कीजिए और फिर उसे गुनगुने पानी से ही अच्छी तरह से धो डालिए। तीन चार बार इस तरह से करने से वो जो क्रस्ट जमी होती है ऑयली उनके सिर पे, वो निकल जाएगी। आपको स्किन की किसी भी कंडीशन के बारे में कोई सवाल है तो आप अपने कमेंट्स कमेंट बॉक्स में छोड़िए और हम कोशिश करेंगे कि आपकी सारी समस्याओं को एक-एक करके सुलझा सकें।